इस बहुत ही ज़्यादा तोड़म ताड़ वीडियो में हम बात करने वाले हैं Lamport algorithm के बारे में। सबसे पहले एक छोटा सा कॉन्सेप्ट तुम लोग को समझाया जाएगा जो तुम्हारे लिए समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एंड then उसके बाद हम हमारे मेन मुद्दे के ऊपर छलांग मारेंगे। अब मान लेते हैं हमारे पास कुछ प्रोसेसेस है, अब इन प्रोसेसेस को एग्जीक्यूट होना है। अब अगर इन प्रोसेस को एग्जीक्यूट होना है तो इन्हें कुछ रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ती है। अब ये जो रिसोर्सेज है ये शेयर्ड रिसोर्सेज के अंदर होते हैं जो क्रिटिकल सेक्शन के अंदर होता है। अब अगर इन प्रोसेस को ये रिसोर्सेज चाहिए तो इन्हें इस क्रिटिकल सेक्शन को एक्सेस करना पड़ता है। बट यहाँ पे समस्या यह है कि एक समय पे एक प्रोसेस ही क्रिटिकल सेक्शन को एक्सेस कर सकता है। एक समय पे अगर एक से ज़्यादा प्रोसेस ने क्रिटिकल सेक्शन को एक्सेस किया तो डेडलॉक हो जाएगा, जो हमें नहीं चाहिए। हमें यही चाहिए कि एक समय पे एक प्रोसेस ही क्रिटिकल सेक्शन को एक्सेस करे। अब हमारे पास दो दो, दो डेफिनेशन है। सबसे पहला डेफिनेशन ये कहता है कि critical section it is a section which is accessible only to one process at a time. मतलब ये एक ऐसा सेक्शन है जो सिर्फ और सिर्फ एक समय पे एक प्रोसेस को ही एक्सेसिबल है। और Mutual Exclusion का मतलब क्या होता है? It make sure that processes access shared resources और डेटा इन सीरियलाइज्ड वे। मतलब ये मेक श्योर करता है कि जो प्रोसेसेस है वो शेयर्ड रिसोर्सेज या डेटा को एक सीरियलाइज्ड मैनर में एक्सेस कर पाए। मतलब एक के बाद एक, एक के बाद एक ये एक्सेस कर पाए शेयर्ड रिसोर्सेज को, ये प्रोसेसेस, ये Mutual Exclusion मेक श्योर करता है। ठीक है, अब Mutual Exclusion को पाने के लिए बहुत सारे एल्गोरिदम्स है। उन सारे एल्गोरिदम्स में से एक एल्गोरिदम है Lamport algorithm. मतलब Lamport algorithm की मदद से हम क्या कर रहे हैं, Mutual Exclusion को ला रहे हैं। Lamport's algorithm Mutual Exclusion को पॉसिबल करता है। ठीक है, Lamport algorithm उन एल्गोरिदम्स में से एक है जो Mutual Exclusion को पॉसिबल करता है। ठीक है, अब समझ गए तुम म्यूचुअल, सॉरी Lamport algorithm क्या होता है। अब Lamport algorithm करता क्या है, कैसे काम करता है, वो हम देखने वाले हैं। अब सबसे पहले तुम्हें कुछ चीजें समझने की जरूरत है। अब हमारे पास मान लेते हैं कि तीन प्रोसेसेस है। ठीक है, अब जितने भी प्रोसेस है हर प्रोसेस का अपना खुद का एक क्यू होता है। ठीक है, जैसे कि प्रोसेस थ्री का अपना क्यू होगा क्यू थ्री, प्रोसेस टू का अपना क्यू होगा क्यू टू, प्रोसेस वन का अपना क्यू होगा क्यू वन। ओके, अब यहाँ पे क्या होता है, मान लेते हैं कि प्रोसेस थ्री एक ऐसा प्रोसेस है जिसको क्रिटिकल सेक्शन को एक्सेस करना है, तो प्रोसेस थ्री को उसके लिए क्या करना पड़ेगा, प्रोसेस थ्री को उसके लिए बाकी के जो प्रोसेसेस है उनको रिक्वेस्ट सेंड करना पड़ेगा। अब यहाँ पे बाकी के प्रोसेस क्या है, प्रोसेस वन और प्रोसेस टू। तो प्रोसेस थ्री जो बाकी के प्रोसेस है प्रोसेस वन और प्रोसेस टू, उनको रिक्वेस्ट सेंड करेगा। ऐसे रिक्वेस्ट सेंड किया, रिक्वेस्ट सेंड किया। अब जैसे ही वो रिक्वेस्ट सेंड करेगा वैसे वो अपने क्यू में अपडेट करेगा। अब कैसे अपडेट करेगा, सबसे पहले तो प्रोसेस थ्री का अपना खुद का क्यू है क्यू थ्री, राइट। सो ये Q3 वहां से आया यहाँ पे, एंड T1 और P3 कहाँ से आया, T1 मतलब टाइम स्टैम्प 1, मतलब अगर ये पहला प्रोसेस है रिक्वेस्ट सेंड करने वाला या जिसको क्रिटिकल सेक्शन में एक्सेस चाहिए वो पहला प्रोसेस है, तो यहाँ पे टाइम स्टैम्प 1 आएगा। अगर ये दूसरा है तो टाइम स्टैम्प टू, टू आएगा, अगर ये तीसरा है तो टाइम स्टैम्प 3 आएगा। बट यहाँ पे क्योंकि ये पहला प्रोसेस है जिसको क्रिटिकल सेक्शन में एक्सेस चाहिए तो इसीलिए यहाँ पे टाइम स्टैम्प 1 यानी कि T1, और P3 मतलब प्रोसेस 3, इसका कुछ ज़्यादा मगजमारी नहीं है, प्रोसेस 3 मतलब P3। अब जैसे ही प्रोसेस 3 रिक्वेस्ट सेंड करता है उसके कुछ समय के बाद ही प्रोसेस 1 भी रिक्वेस्ट सेंड करता है क्योंकि उसको भी क्रिटिकल सेक्शन चाहिए। तो यहाँ पे प्रोसेस 1 भी सेम चीज करेगा जैसे प्रोसेस थ्री, थ्री ने की थी। अब यहाँ पे प्रोसेस 1 का अपना क्यू होगा Q1, तो उसको भी रिक्वेस्ट सेंड करने के बाद ये अपडेट करेगा। तो यहाँ पे Q1 मतलब प्रोसेस 1 का क्यू है इसलिए Q1, और T2 मतलब ये सेकंड प्रोसेस है जो रिक्वेस्ट सेंड कर रहा है क्रिटिकल सेक्शन के लिए, इसलिए यहाँ पे T2 आया, और P1 मतलब प्रोसेस 1, ठीक है। अब यहाँ पे जब रिक्वेस्ट सेंड करता है ये प्रोसेस 3 तो उसे रिप्लाई भी आता है। तो ये रिक्वेस्ट सेंड किया, यहाँ पे रिप्लाई आया, ठीक है, ये रिक्वेस्ट सेंड किया, यहाँ पे रिप्लाई आया। अब यहाँ पे और एक ट्विस्ट है, ट्विस्ट ऐसा है कि जैसे ही बाकी के जो लाइन्स है, मतलब अगर प्रोसेस 3 ने रिक्वेस्ट किया तो बाकी की कौन सा लाइन है, प्रोसेस 1 और प्रोसेस 2, तो इनको जब रिक्वेस्ट मिलता है ये अपने अपने क्यूज भी अपडेट करता है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे प्रोसेस 3 ने रिक्वेस्ट सेंड किया तो यहाँ पे आया, यहाँ पे ये अपना लाइन जो है प्रोसेस 1 अपडेट करेगा अपना क्यू। अब कैसे अपडेट करेगा, उसके पास ऑलरेडी T2 और P1 है और उसके पास T1 और P3 आया, तो ये दोनों को कंपेयर करेगा, ठीक है। अब कंपेयर करने के बाद ये क्या करेगा, असेंडिंग ऑर्डर में इन लोगों को अरेंज करेगा in terms of time stamp. मतलब असेंडिंग ऑर्डर मतलब सबसे पहले छो-, सबसे छोटा, फिर उसके बाद उससे ज्यादा, फिर उसके बाद उससे ज्यादा। तो सबसे पहले सबसे छोटा मतलब T1 है और उसके बाद उससे बड़ा मतलब T2 है, राइट। तो वैसे वो अरेंज करेगा। यहाँ पे भी जब इसको रिक्वेस्ट मिलता है तभी अपना क्यू अपडेट करता है। अब इसको दो बार रिक्वेस्ट आया, एक तो ये आया T2 P1 और दूसरा रिक्वेस्ट ये आया T1 और P3, तो दोनों को लेगा और दोनों को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेगा इन टर्म्स ऑफ T1। अब यहाँ पे भी इसको रिक्वेस्ट आता है, यहाँ पे इसको कौन रिक्वेस्ट सेंड कर रहा है, T2 P1, और इसके पास ऑलरेडी क्या है T1 P3, तो दोनों को लेगा, दोनों को असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेगा in terms of time stamp. अब क्यू को अपडेट करने के बाद ये रिप्लाई दे देगा, क्यू को अपडेट किया रिप्लाई दिया, क्यू को अपडेट किया रिप्लाई दिया, यहाँ पे भी क्यू को अपडेट किया रिप्लाई दिया, यहाँ पे भी क्यू को अपडेट किया रिप्लाई किया, ठीक है। तो यहाँ पे रिप्लाई मिल जाएगा दोनों को। अब यहाँ पे एक कंडीशन है, कंडीशन ये है कि अब यहाँ पे मान लेते हैं कि सबसे पहले प्रोसेस 3 को एक्सेस करना है क्रिटिकल सेक्शन को। अब दो कंडीशंस है। सबसे पहली कंडीशन ये है कि जिनको भी प्रोसेस 3 ने रिक्वेस्ट सेंड किया उन सारे लोगों को अगर रिप्लाई आया तो पहला कंडीशन। और दूसरा कंडीशन ये है कि ये जो क्यू है इसमें सबसे ऊपर प्रोसेस थ्री का होना जरूरी है, तो ही अगर ये दोनों कंडीशंस एक्सेप्टेड है तो ही P3 यानी कि प्रोसेस थ्री क्रिटिकल सेक्शन को एक्सेस कर सकता है। तो यहाँ पे प्रोसेस थ्री के सिनेरियो में दोनों कंडीशंस एक्सेप्ट कर रहे हैं, जिसको भी उसने रिक्वेस्ट सेंड किया सबने उसको रिप्लाई दिया और जो क्यूज है सबसे ऊपर P3 है, तो प्रोसेस थ्री क्रिटिकल सेक्शन को एक्सेस कर सकता है और उसने एक्सेस किया। अब मान लेते हैं कि उसका क्रिटिकल सेक्शन को एक्सेस करना हो गया, तो उसके बाद प्रोसेस थ्री क्या करेगा, होने के बाद जो बाकी के प्रोसेस है उनको बोलेगा कि मेरा हो गया है क्रिटिकल सेक्शन को एक्सेस करना, तो ये रिलीज मैसेजेस सेंड करेगा दोनों को। अब रिलीज मैसेज जैसे वो सेंड करेगा वैसे वो अपने क्यू से अपना नाम निकाल देगा, क्योंकि उसका एक्सेस करना हो चुका है। तो उसका जो क्यू था क्यू थ्री, उसमें से उसका जो नाम है टी वन पी थ्री उसको निकाल देगा, तो क्या बचेगा यहाँ पे टी टू और पी वन। और उसके बाद जब इन दो प्रोसेस को अपने अपने रिलीज मैसेजेस मिल जाएंगे, वो अपने अपने क्यू में से भी जो, आ, जो प्रोसेस थ्री का जो वो है, जो यानी कि, आ, टी वन और पी थ्री वो निकाल देंगे। अब सबके सब क्यू में क्या बचा, एक ही प्रोसेस बचा जो है टी टू और पी वन, मतलब वो सबसे ऊपर भी है और टी टू और पी वन को रिप्लाई भी आया है, मतलब दोनों के दोनों कंडीशंस वहां पे सेटिस्फाई हो रही है। और इसके वजह से इसको यानी कि प्रोसेस वन को उसके मतलब इसके बाद क्रिटिकल सेक्शन एक्सेस करने के लिए मिलेगा, क्रिटिकल सेक्शन को एक्सेस करने का मौका मिलेगा। ठीक है, अब यहाँ पे जो हमारा प्रोसेस वन है क्रिटिकल सेक्शन को एक्सेस कर रहा है एंड अब मान लेते हैं कि उसका क्रिटिकल सेक्शन को एक्सेस करना हो गया। अब वो बाकी लोगों को बोलेगा कि मेरा क्रिटिकल सेक्शन को एक्सेस करना हो चुका है, तो बाकी लोगों को वो रिलीज मैसेजेस सेंड करेगा। जैसे वो बाकी लोगों को रिलीज मैसेजेस सेंड करेगा वो अपने क्यू को अपडेट कर देगा। उसके क्यू में पहले क्या था टी टू पी वन, यहाँ पे अपडेट हो गए जीरो होगा क्योंकि उसका क्रिटिकल सेक्शन को एक्सेस करना हो चुका है। और जैसे ही इन लोगों को रिलीज मैसेजेस मिल जाएंगे वो अपने अपने क्यू भी अपडेट कर देंगे और उनमें जो पहले ये था वो निकल जाएगा और क्यू में कुछ नहीं बचेगा। ठीक है, ये होता है Lamport algorithm. अब हम एल्गोरिदम के ऊपर जंप करेंगे। एक चीज तुम्हें समझने की जरूरत है कि एग्जाम में प्रॉपर डायग्राम के साथ साथ प्रॉपर एक्सप्लेनेशन की भी जरूरत होती है। नोट्स में हमने प्रॉपर डायग्राम के साथ साथ प्रॉपर थ्योरी एक्सप्लेनेशन भी लिखा है, जिससे आपको एग्जाम में एटलीस्ट 80 टू 90% मार्क्स आराम से मिल जाएंगे। इसीलिए consider notes as very very important. Links आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अब एल्गोरिदम में सबसे पहले तुम्हें समझने की जरूरत है कि P1, P2, P3 ऐसा नहीं लिखता है। एल्गोरिदम में PI, PJ, PE ऐसा ही लिखता है। अब सबसे पहला स्टेटमेंट है PI sends request to all the PJ। अब यहाँ पे भी सबसे पहले यही होता है, जो हमारा PI है यानी कि You can assume this वो रिक्वेस्ट सेंड करता है तो ऑल द अदर प्रोसेस है। तो लाइन ये जो पहला लाइन है, ये ये दर्शाती है। सेकंड क्या है PI makes entry in its own queue request send करने के बाद अपने खुद के क्यू में जो हमारा पीआई है, वो एंट्री कर देता है। Third is PJ receives request message जो हमारे बाकी के पीजेस होता है, जैसे कि प्रोसेस टू और प्रोसेस वन वो अपने अपने रिक्वेस्ट मैसेज जो इसने सेंड किया है, वो रिसीव करता है। Then PJ makes entry in its own queue and sends reply to PI जो हमारे पीजेस होते हैं, वो उनके क्यू में एंट्री करता है और जो हमारा पीआई है, जिसने मैसेज सेंड किया है सॉरी जिसने रिक्वेस्ट सेंड किया है, उसको रिप्लाई कर देता है। अब रिप्लाई आने के बाद, जैसे कि मैंने बोला था कि दो कंडीशंस होते हैं, सबसे पहली कंडीशन जिसको भी उसने रिक्वेस्ट किया था, उसका रिप्लाई आना चाहिए। तो यहाँ पे रिप्लाई आता था, आता है दोनों से, और दूसरा कंडीशन क्या है? आई I mean mean, यहाँ पे लिखा है पहला condition P I has received reply from all those PJs whom he has send request. ये पहला कंडीशन था, इसके बारे में मैंने ज़िक्र किया था। And second is in queue his request is on the top इसका रिक्वेस्ट सबसे टॉप पे है, ठीक है? तो वो क्रिटिकल सेक्शन में जा सकता है। तो वो क्रिटिकल सेक्शन में यहाँ पे गया। देन उसके बाद क्या होता है? PI exits the critical section and removes itself from the queue जो पीआई है, वो क्रिटिकल सेक्शन का उसका काम हो गया तो उससे वो एग्जिट कर लेगा और अपना जो क्यू है उसमें से उसको निकाल लेगा। तो उसमें से उसने यहाँ पे निकाल लिया है उसको। एंड उसके बाद क्या होगा? पीआई ब्रॉडकास्ट रिलीज़ मैसेजेस उसके बाद पीआई जो है बाकी के जो प्रोसेस होता है उनको बताए बताएगा कि मेरा हो चुका है। तो इसलिए वो रिलीज़ मैसेजेस ब्रॉडकास्ट करेगा। And last step is on receiving message PJ removes PI's entry जब रिलीज़ मैसेजेस बाकी के प्रोसेस को मिल जाएँगे, वो जिसने रिलीज़ मैसेज सेंड किया है, उसका जो एंट्री है, इसका एंट्री क्या था? T1 और P3 तो वो अपने अपने क्यू से निकाल देंगे। ठीक है? ये है हमारा Lamport algorithm. अब हम इसके परफॉर्मेंस के ऊपर जंप करेंगे three into N minus one messages per critical section invocation. अब इसका मतलब क्या है? तीन बार एन माइनस वन, एक बार रिप्लाई के लिए, एक बार रिक्वेस्ट के लिए, एक बार रिलीज़ के लिए। एन का मतलब होता है नंबर ऑफ़ प्रोसेसेस। अब यहाँ पे जो क्यू है, मतलब अगर सपोज़ प्रोसेस थ्री को क्रिटिकल सेक्शन को एक्सेस करना है तो Q3 जो है वो दो लोगों को ही रिक्वेस्ट सेंड कर रहा है, तीन लोगों को तो रिक्वेस्ट नहीं सेंड कर रहा है, खुद को छोड़ के बाकी लोगों को रिक्वेस्ट सेंड कर रहा है। So that is N minus one, ठीक है। सो, दो लोगों को रिक्वेस्ट सेंड कर रहा है, that is N minus one, इसीलिए रिक्वेस्ट एन माइनस वन। अब जब रिक्वेस्ट सेंड करता है, दो लोग ही रिप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि जिसको रिक्वेस्ट सेंड करता है वही रिप्लाई करता है, तो वो भी दो ही है, so that is also N minus one. And reply करने के बाद जब सी एस में जाता है, जब सी एस से वो बाहर निकलता है उसके बाद, तब रिलीज भी दो लोगों को ही मैसेज सेंड करता है, मतलब बाकी लोगों को ही बताता है कि वो रिलीज हो चुका है, खुद को तो बताता नहीं है, ठीक है, मतलब खुद को मैसेज नहीं सेंड करता है, बाकी लोगों को मैसेज सेंड करता है, तो बाकी लोग भी यहाँ पे दो ही है, तो वो भी एन माइनस वन ही है, ठीक है, सो इसलिए यहाँ पे भी एन माइनस वन।
ओके सो ये हमारा परफॉर्मेंस है। अब मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ कि तुम्हें वीडियो कैसा लगा और कौन से ऐसे टॉपिक्स है जो तुम चाहते हो मैं कवर करूँ, ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ। और मुझे कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म दो, मतलब मुझे बताओ कि और मुझे क्या क्या इंप्रूवमेंट करनी चाहिए मेरे चैनल में, ये मुझे बताओ कमेंट सेक्शन में। ओके ये हमारा Playlist है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट Playlist है। यहाँ पर आपको सारे के सारे वीडियोस मिल जाएंगे इस सब्जेक्ट से रिलेटेड, एकदम सिस्टमेटिक ऑर्डर में अरेंज्ड। ठीक है, thank you for watching this video, have a nice day, bye bye.